इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ forexdana app का kyc कैसे कंप्लीट करते हैं, forexdana app के अंदर आप किसी भी बैंक अकाउंट को कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी ऐड करने नहीं आता है तो इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। forexdana एप्लीकेशन का kyc कंप्लीट करना बहुत ही आसान है, आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप कैसे अपना जो है फ़ोन नंबर या फिर दोस्तों आप कैसे आधार कार्ड और अपने बैंक अकाउंट को डिटेल करेंगे, ऐड करेंगे, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, forexdana app को खोल लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक हमने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और इसका Reffer कोड भी हमने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जहां से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देन एप्लीकेशन ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस मिलता है। नीचे में देखेंगे तो आपको कुछ ऑप्शंस मिल रहा होगा, तो आपको यहाँ पर जो है एक प्रोफाइल वाला ऑप्शन मिलेगा। आपको इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। एंड इसी के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। देन नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आइडेंटिटी verification. यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको आइडेंटिटी verification कंप्लीट करना होता है, जिससे जो आपका अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाता है। अगर आप आइडेंटिटी verification नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट एक्टिवेट नहीं होगा, किसी भी प्रकार का रेफरल अर्निंग आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको आइडेंटिटी verification वाले बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप अपने आइडेंटिटी verification को किस चीज़ से कंप्लीट कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने कंट्री को चूज़ करना होगा, जिस भी कंट्री से है उसे आप सेलेक्ट करें। एंड इसी के साथ आपको यहाँ पर जो है टाइप ऑफ आईडी आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आप यहाँ पे आइडेंटिटी verification जो है आप अपने आधार कार्ड या फिर पासपोर्ट के थ्रू भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर अगर आपको आधार कार्ड से करना है तो आधार कार्ड सेलेक्ट करें एंड यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, आधार कार्ड में जो नाम है वो डाल दीजिए और यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डाल दीजिए, ठीक है। तो चलिए दोनों में जो है हम अपने नाम और आधार कार्ड नंबर को एंटर करते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया है, अपने आधार कार्ड में जो नंबर था वो हमने एंटर किया है। इसी के साथ यहाँ पे अपने आधार कार्ड नंबर को हमने डाल दिया है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले आपसे यहाँ पर बोलेगा वेरीफाई बैंक डिटेल्स, तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स में आपको डालना होगा बैंक नेम। इसी के साथ यहाँ पे बैंक नेम पे क्लिक करना है और जो भी कंपनी का बैंक है उसे आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मेरा बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया को चूज़ कर लिया है। इसी के साथ यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट नंबर का ऑप्शन मिलता है और आईएफएससी कोड का ऑप्शन मिलता है। तो आपको आईएफएससी कोड पे क्लिक करके जो बैंक है उसका आईएफएससी कोड होता है एक, वो आपको डालना होता है और यहाँ पर जो है आपको बैंक अकाउंट नंबर को एंटर कर देना है, जिसकी मदद से आपका जो पेमेंट है वो जब भी विड्रॉल करेंगे तो आपके इसी बैंक अकाउंट के अंदर जाएगा, ठीक है। तो आप इसी हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम दोनों चीज़ को एंटर कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया है, अपने बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड को एंटर कर दिया है। इसी के साथ आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे जो है क्लिक कर देना है।
सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिया जाता है, आपको इस कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सबमिट कंप्लीट हो चुका है एंड इसे आपको कट कर देना है। और अब दोस्तों आपका जो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। लेकिन दोस्तों आप देखेंगे तो इसमें जो है वेरीफाई वाला ऑप्शन यहाँ पर डॉट आ चुका है, तो आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है यहाँ पर I understand पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों आपका जो यहाँ पर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है वो दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट होने में कम से कम दो से तीन घंटे का समय लगता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे कुछ ही मिनट में ही कंप्लीट हो गया। यहाँ पर ग्रीन टिक लग गया, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, और जो आपका अकाउंट है वो यहाँ पे एक्टिव हो गया। एंड इसी तरीके से आप भी यहाँ पर जो है अपने अकाउंट को आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जोर से बताइएगा, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।